Students, how are you? बच्चों, आज hindi की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, अपनी उत्थान hindi व्याकरण, रफ नोटबुक और पेंसिल लेकर बैठ जाएं और आज का सेशन ध्यानपूर्वक सुनें। बच्चों, आज हमारे पढ़ने का टॉपिक है क्रिया, जिसे हम वर्ब कहते हैं। जैसा कि हमने पिछले सेशन में क्रिया और उनके भेदों के बारे में जाना, आइए एक छोटा सा रिकैप लेते हैं। फटाफट हम जानते हैं कि हमने पिछले सेशन में क्या पढ़ा। जिन शब्दों से कार्य के करने या होने का बोध होता है उसे हम क्या कहते हैं? क्रिया कहते हैं। यह है क्रिया की परिभाषा। क्रिया दो प्रकार की होती है, कर्म के आधार पर क्रिया के भेद और संरचना के आधार पर क्रिया के भेद। कर्म के आधार पर क्रिया के भेद, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया, ये हमने पिछले सेशन में पढ़ लिया था। संरचना के आधार पर क्रिया के भेद, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया। संयुक्त क्रिया वह क्रिया जिसमें एक से अधिक क्रियाएं आती हैं। नाम धातु क्रिया ऐसी क्रियाएं जो संज्ञा, सर्वनाम आदि शब्दों से मिलकर बनती है, उसे हम कहते हैं नाम धातु क्रिया। आज हम पढ़ेंगे प्रेरणार्थक क्रिया और पूर्वकालिक क्रिया। तो बच्चों, अपनी पुस्तक का पेज नंबर 85 निकालें। जिन क्रियाओं को कर्ता स्वयं ना करके दूसरों को क्रिया करने के लिए प्रेरित करता है, उन क्रियाओं को प्रेरणार्थक क्रियाएं कहते हैं। अब हम जानेंगे एक उदाहरण के माध्यम से। पूनम ने पुत्र को हलवा खिलाया, रामावतार मधु को पढ़ाता है। अब आप यहाँ देखिएगा, पूनम ने पुत्र को हलवा खिलाया, यहाँ पर खिलाया क्या है? हमारी क्रिया है और पुत्र द्वारा की जा रही है, लेकिन पुत्र को प्रेरणा कौन दे रहा है? पूनम दे रही है। तो यहाँ पर जो करता है वो स्वयं कार्य ना करके किसी दूसरे से करवाता है, तो इसको हम कहते हैं प्रेरणार्थक क्रियाएं। रामावतार मधु को पढ़ाता है, यहाँ पर मधु को पढ़वाना, पढ़ाता यहाँ पर क्या है? क्रिया। और रामावतार यहाँ पर स्वयं क्रिया ना करके मधु को प्रेरणा दे रहा है पढ़ने के लिए, तो यहाँ पर प्रेरणार्थक क्रिया होती है। आगे है पूर्वकालिक क्रिया। जैसे कि ये नाम से ही सिद्ध हो रहा है, पूर्व मतलब पहले, कालिक मतलब समय और क्रिया यानी कि समय से पहले जो क्रिया होती है।
किसी वाक्य में मुख्य क्रिया से पहले होने वाली क्रिया पूर्वकालिक क्रिया कहलाती है। अब हम यहाँ पर एक उदाहरण के माध्यम से जानेंगे कैसे। सुगंधा ने कविता पढ़कर सुनाई। अब यहाँ पर पढ़कर और सुनाई यहाँ पर दो क्रियाएं हैं, यानी कि सुगंधा ने कविता को पहले पढ़कर यानी कि पहले पढ़ा और फिर सुनाया, यानी कि यहाँ पर दो क्रियाएं हुई। क्रिया होने से पूर्व भी एक क्रिया हुई, सुनाने से पहले भी एक क्रिया हुई, इसीलिए इसको कहते हैं पूर्वकालिक क्रिया। एक और उदाहरण देखेंगे, पुजारी ने नहाकर पूजा की। जैसे कि पुजारी पहले नहाया फिर उसने पूजा की, यानी कि वहां पर भी दो क्रियाएं हो रही हैं, पहले पुजारी नहाया फिर उसने पूजा की, यानी कि एक क्रिया होने से पहले भी एक क्रिया होना, तो उसको हम कहते हैं पूर्वकालिक क्रिया। यहाँ पढ़ेंगे मूल धातु के साथ कर अथवा करके प्रयोग करके पूर्वकालिक क्रिया बनती है। जैसे कि आपने उदाहरण में भी देखा कि सुगंधा ने कविता पढ़ कर सुनाई, पढ़कर आया, फिर जैसे पुजारी नहाकर पूजा करता है या कर शब्द आया ना, तो इसी तरह आगे मूल क्रिया में प्रत्यय के योग से प्रेरणार्थक क्रियाएं बनाई जाती हैं। यह भी दो प्रकार की होती हैं, प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया। प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया का मूल क्रिया में आ प्रत्यय जोड़कर बनाया जाता है और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया को मूल क्रिया में वा प्रत्यय जोड़कर प्रत्युत्पन्न किया जाता है। आइए एक उदाहरण के माध्यम से देखते हैं। जैसे हमारी यहाँ पर मूल क्रिया क्या है, पढ़ना, और इसमें प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया में बदलने के लिए आ प्रत्यय लगा, पढ़, पढ़ाना, और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया बनाने के लिए इसमें पढ़वाना, वा प्रत्यय लगा कि नहीं लगा, ये देखिए वा, पढ़ना, पढ़ाना, पढ़वाना, चलना, चलाना, चलवाना, उठना, उठाना, उठवाना, पीना, पिलाना, पिलवाना। इस प्रकार हम इसकी मूल क्रिया के प्रथम प्रेरणात्मक और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया भी बना सकते हैं। तो बच्चों, अब मैं आशा करती हूँ कि आपको क्रिया एवं उसके प्रत्येक भेदों के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। तो
आओ बच्चों, अब हम इस चैप्टर की बैक एक्सरसाइज डिस्कस करेंगे। डिटेल स्टडी करने के पश्चात आओ जरा इससे जुड़े कुछ प्रश्नों पर नजर दौड़ाते हैं। आप पढ़े गए पाठ के आधार पर इनके आंसर्स खुद ढूंढकर लिखेंगे। मैं केवल आपके साथ क्वेश्चन डिस्कस करूंगी। ठीक है बच्चे, चलिए अब हमारा पहला जो है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है, क्रिया किसे कहते हैं, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। तो बेटा, इसमें आपने क्रिया की परिभाषा लिखनी है और रिलेटेड दो तीन जो एग्जाम्पल्स हैं बुक पर ही मार्क करने हैं। ठीक है बच्चे, आपने क्या करना है, क्रिया की परिभाषा और उससे रिलेटेड दो तीन एग्जाम्पल्स जो हैं उसी को मार्क करना है। अगला प्रश्न है, कर्म के आधार पर क्रिया के कितने भेद हैं, उदाहरण सहित बताइए। तो इस प्रश्न में आपने क्या करना है, आपने कर्म के आधार पर इसके भेदों और उनसे संबंधित दो तीन एग्जाम्पल्स को बुक पर ही मार्क कर देना है। ठीक है बच्चे, हमारा अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेरणार्थक क्रिया की परिभाषा बताइए। तो तीसरे प्रश्न में आपने क्या करना है, प्रेरणार्थक क्रिया की परिभाषा और उसके स्पष्टीकरण के लिए कम से कम दो उदाहरण को बुक पर ही मार्क करना है। ठीक है बच्चे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त क्रिया और नाम धातु क्रिया में अंतर बताइए। तो आपने चौथे प्रश्न के उत्तर में आपने पहले संयुक्त क्रिया के लक्षण और फिर उसके बाद आपने नाम धातु के कुछ लक्षण जो हैं वो बताने हैं और अधिक स्पष्टीकरण के लिए इन दोनों से जुड़ी उदाहरणों को बुक पर ही क्या करना है, मार्क करना है। क्लियर बच्चे? अब उसके बाद क्या करना है, संरचना के आधार पर क्रिया के सभी भेदों के नाम बताइए। तो आपने प्रश्न, पांचवें प्रश्न में आपने क्रिया की संरचना अर्थात रूप रचना के आधार पर इनके चारों भेदों के नाम और एग्जाम्पल्स जो हैं आपने बुक पर ही क्या करनी है, मार्क करनी है। ठीक है बच्चे, इसी तरह आपने इन सभी प्रश्नों को बड़े ध्यानपूर्वक पढ़ना है और अपने इन आंसर्स को क्या करना है, बुक पर ही मार्क करना है बच्चे। हमारी अगली एक्सरसाइज है, निम्नलिखित वाक्यों के क्रियापदों को छांटकर लिखिए कि वे सकर्मक हैं या अकर्मक हैं। अब आपने इसमें आपने क्रिया के कर्म अर्थात ऑब्जेक्ट के आधार पर दिए गए वाक्यों के अकर्मक और सकर्मक रूप का निर्धारण करना है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं पहली एग्जाम्पल आपको समझाऊंगी। मेरी नानी ने कहानी सुनाई, इस वाक्य में सुनाई क्रिया है। ठीक है, इस वाक्य में जो सुनाई है वो क्रिया है और कहानी उसका कर्म है। तो इस वाक्य, तो यह वाक्य क्या हुआ, सकर्मक हुआ, जिसे आप सामने दी गई जो है डॉटेड लाइन है यहाँ पर नीचे लिखेंगे। अगर किसी वाक्य में क्या, कहाँ, कैसे, किससे जुड़े प्रश्नों के उत्तर नहीं मिलते हैं तो ऐसे वाक्य कौन से होते हैं, अकर्मक होगा। ठीक है ना, समझ गए ना बच्चों? मैं बाकी के वाक्य भी पढ़ देती हूँ। ठीक है, टॉपिक की रीडिंग करते हुए आप जो भेद हैं उसके खुद लिखेंगे।
बच्चा रो रहा है, वे दिल्ली जा रहे हैं, अजय ने कहानी लिखी, प्रभा पत्र पढ़ रही है, भंवरे फूलों पर मंडराते हैं, अध्यापिका पुस्तक पढ़ा रही है। ठीक है बच्चों, क्लियर हो गया? आपने इन सभी वाक्यों को ध्यानपूर्वक पढ़ना है और इनके क्रियापदों को छांटकर इनके सामने लिखना है कि ये अकर्मक है या सकर्मक है। ठीक है बच्चों? बच्चों, अब हमारी अगली जो एक्सरसाइज है उनके संरचना के आधार पर क्रिया के भेदों के नाम वाक्यों के सामने लिखिए। तो बच्चों, आपको पता होना चाहिए कि क्रिया के कितने भेद हैं। ठीक है, क्रिया के चार भेद हैं, संयुक्त क्रिया, नाम धातु क्रिया, प्रेरणार्थक क्रिया और पूर्वकालिक क्रिया। अब आपने इन्हीं वाक्यों को पढ़कर आपने यह बताना है कि इनमें कौन सी क्रिया भेद का नाम है। ठीक है, तो मैं आपको पहला बता देती हूँ, पहला वाक्य समझा देती हूँ। जैसे कि बच्चा विद्यालय से लौट आया। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं लौट और आया, यहाँ पर दो क्रियाएं हो रही हैं, यानी कि एक और ये दो, लौट और आया दो क्रियाएं हैं, यानी कि ये कौन सी हो गई? संयुक्त क्रिया। तो आपने इस वाक्य के आगे क्या लिख देना है? संयुक्त क्रिया। ठीक है, इसी प्रकार मैं आपको बाकी भी पढ़ देती हूँ और आपने इन्हीं वाक्यों को पढ़कर आपने बताना है कि ये कौन सा भेद है। माँ बेटे से पाठ पढ़वाती है, पुजारी ने नहाकर पूजा की, पेंटर दीवार चमकाता है, वह सोना चाहता है। ठीक है बच्चे, क्लियर हो गया? अब आपने इसी के सामने, इन वाक्यों के सामने क्रिया भेदों के नाम लिखने हैं। बच्चों, अब हमारी अगली एक्सरसाइज है निम्नलिखित शब्दों से नाम धातु क्रिया बनाइए। अब नाम धातु क्रिया कौन सी होती है? ऐसी क्रिया जो संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण आदि शब्दों से मिलकर बनती है। जैसे कि मैं आपको पहला बताती हूँ, जैसे शर्म से शर्माना। आपने इसी प्रकार बाकी सारे शब्दों को भी जो है नाम धातु क्रिया के रूप में लिखना है। जैसे लज्जा, अपना, छूट, बात, दुख, नर्म और गरम। ठीक है बच्चों, जैसे मैंने शर्म का शर्माना लिखा, आपने बाकी सारे जो भेद हैं इसके इसके बिल्कुल जो डॉटेड वाली लाइंस हैं इनके सामने लिखनी है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट एक्सरसाइज है निम्नलिखित मूल क्रिया से प्रथम प्रेरणार्थक तथा द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया बनाइए। तो बच्चों, मूल क्रिया से प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया बनाने के लिए मूल क्रिया के पीछे हम क्या लगाएंगे? आ प्रत्यय, और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया बनाने के लिए हम वा प्रत्यय लगाएंगे। तो आओ मैं आपको एक उदाहरण के माध्यम से बताती हूँ। जैसे बोलना, बुलाना, बुलवाना। ठीक है बच्चे, बोलना के प्रथम प्रेरणार्थक के पीछे क्या लगा? आ प्रत्यय, और बुलवाना द्वितीय प्रेरणार्थक के पीछे वा प्रत्यय लगा। इसी प्रकार आपने बाकी सारे भी जो वाक्य शब्द हैं इनको चेंज करना है। जैसे लिखना, घूमना, जगना, सुनना, पीना, पढ़ना, धोना। ठीक है बच्चे, अब आपने इन सारे शब्दों को अपने बुक्स पर नोट डाउन करना है और खुद स्वयं हल करना है। मैं आशा करती हूँ कि अब आपको क्रिया, उनके भेदों एवं बैक एक्सरसाइज के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल गई होगी। तो अब हम क्या करेंगे, इन सारी बैक एक्सरसाइज को अपनी बुक पर सॉल्व करेंगे। ठीक है बच्चे, खुद सॉल्व करनी है, खुद कोशिश करनी है अब हमने। ठीक है, तब तक के लिए गुड बाय।